वेल्कम अमर सर योटूब चैनल इस पर आप सबों का सागत है सिंप्लिफिकेशन, मैजिक ऑफ सिंप्लिफिकेशन ये 10 कुस्टिन्स क्लारिकल एक्जाम में आते हैं और S.B.I. कलग के लिए भी इसका विशेश महत्व है एक्जाम के आई हुए इन खौबसूरत प्रश्णों को देखते हैं आई सबसे पहले देखिए मैंने जो 7 कुस्टिन्स रहे हैं करते कैसे हैं? उसके बाद क्यों करते हैं? दोनों बाते हम जो करेंगे सबसे पहले देखिए 1st कुस्टिन बाद स्क्वाइर रूट है सब देख रहा है 3, 24, 18, 17, 35 अंसर 35 अंसर 35 अंसर देखिए बोलेगे किरी कैसे बोलेगे? तो मैं बटाता हूँ कैसे बोलेगे? देखिए इस्क्वाइर रूट अफ 289 है यह तो हम जानते हैं कि यह 17 का स्क्वाइर होता है तो होगा बोलिए यह जो लिखा हुआ है इस स्क्वाइर रूट अफ 3 इन 2 स्क्वाइर रूट अफ 108 इसको अंदर लेके चले जाते हैं 3, 24, 18 का स्क्वाइर होता है तो हम क्यों न बोलें YES, 35 अंसर यानि कि टीज अंसर तेखिये आए, next question, second second question what into 7 by 8 plus 1 and 1 half divided by 11 is equal to 3 by 8 कुछ पाइर मन में करते है थोड़ा rough work this is 3 by 2 divided by 11 3 by 22 less हुआ 3 कमन आया minus 1 by 22 22 minus 8 14 by 8 into 22 into 3 इतनी दूर तक मन में हुआ अभी कैसे हुआ बताऊंगा लेकिन जहां तक सवाल है मन में calculation का तो मन में मैने ये कहा कि 3 is taken as common 8 into 22 और minus 8 22 minus 8 14 यही हमारा rough work है बताता हूँ हाव, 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 that means 3 by 11 is answer, 3 by 11, B is answer, बताता हूँ कि यह कैसे होता है, यह होता कैसे, देखें, second number question है, what into 7 by 8 है, plus 1 and half divided by 11 है, is equal to 3 by 8, देखें यह तो ठीक है, यह क्या है, 3 by 2 है, और यह into 1 by 11 है, इसको उधर ले जाएं, तो क्या हम नहीं लिख सकते, कि 3 common लेंगे, 1 by 8 minus 3 common लिया, तो 1 by 22, ऐसे, इसको solve करते भी, और finally, हम क्या ऐसे नहीं लिखें, कि what into, what into 7 by 8 is equal to 3 into 22, 8, ऐसे करके 8 into 22, और ऐसे करके 22 minus 8, और यह समझ में आ रहा है कि नहीं, यह, पर आप जरनते हैं कि हमें इतना लिखने की जरुवत नहीं होती है, हमारे ले तो यही खाफी है, जल्दी बलिए, ऐसे करेंगे ना, चले, ठीक है, चले, 3rd question pure, 3rd number question, देखी जल्द, क्या दिखता है, हमें दिखता है, जो दिखता है, 12, 14, 26, 3rd number question का जो rough walk है, 26 by 7 into 3 into 9 by 13, यही rough walk है, यही rough walk है, यही rough walk है, यानि की 6 by 7, यानि की A answer, मुझे, होगा, 3rd, solve ऐसे ही करेंगे, फिर भी मुझे बताना तो है, यह 4 by 7 है, plus 2 by 3 है, और यह divided by 1 and 4 by 9 है, 1 and 4 by 9 है, आप देखिए, इसको हम लोग इस तरह से लेते हैं, जो नीचे लिखा, कि हमने 7 into 3 किया, 12 हुआ, 14 हुआ, divided by है को into किया, और यह 13 किया, यह पर्टो वाट, और उसके बाद आप चांदते हैं, कैसे किया गया, है ना, next, आगे बढ़ें, 4th number question, देखिए, 25% of 22 square minus question mark is equal to 72, 25%, 1 fourth, 22 square, मतलब 2 square in 2, 11 square, 2 square, 4 is cancelled, 121, नहीं, नहीं, 121 में, 120 में, 70 हटाई, 50, plus 1 minus 2, 49, answer, है, बताता हूं, मैंने क्या किया, देखिए, 4th number, यह जो लिखा हुआ है, कि 25% of 22 square, minus question mark is equal to 72, तो इसका मतलब 1 fourth होता है, और हम यह जानते हैं, कि यह 2 square into 11 square होगा, तो यह cancel होगा, minus question mark is equal to 72, मूल बात calculation का है, देखिए, कुछ ऐसा है, कि less कैसे करें, अरी भाई, 120 में, अगर हम ऐसे समझें, और इसको हम ऐसे समझें, तो पूरा धाचा कैसा नजराता है, ऐसे नजराता है ना, और आसानी से हो जाता है कि यही काम, जो हमने मन में किया, जो हमने मन में किया, तर आसाना में सुंदर-सुंदर नंबर बनाने है, देख रहा है, डेटा को हवा में कैसे ऑपरेट करें, तो ठीक है, यह जदा अंसर, और तंबर question था, आईए, इसके बाद चलते हैं, next, fifth नंबर question कि और, fifth नंबर तिख यह, what percent of 250 plus 9 is far equal to 181, थोड़ा सोची, 9 is far 81, 100 माने 40 पसंद अंसर, 100 माने 40 पसंद अंसर, fifth नंबर जो question है, वो है what percent of 250 plus 9 square is equal to 181 यह questions exam के questions हैं और exam के questions खुबशूरत होते हैं उसके data एक दूसरी के लिए बने होते हैं हमें देखता है कि यह 81 है हमें यह देखता है दिखता है देखी 81 है यह 111 है तो ऐसे करें कि नहीं मतलब जाके list हुआ कहने का मतलब उदर जाके यह प्यास है न ऐसे और what percent of 250 कुल में आके होता है what percent of 250 is equal to 100 10 percent 25 to 40 percent 100 जले बली 100 यानी की question mark is equal to 40 60 यानी answer 40 percent है है हना आगे 6th number question देखें 52 percent of 700 plus what into 3 is equal to 20 square 20 square तो 400 यानते हैं 52 percent of 700 अरे नहीं 700 percent of 52 अरे नहीं 7 times of 52 अरे 7 times of 50 तो 350 हुआ 2 times 14 हुआ 350 plus 14 364 हुआ 400 मिलस हुआ 36 हुआ 3 से दिवाद हुआ 12 हुआ 12 हुआ 12 हुआ देखें आएसे यह हैना 52 percent of 52 percent of 700 plus what into 3 is equal to 20 square यह तो है ना question हमें दिखता है कि यह 400 है और हमें दिखता है कि यह 350 plus 14 यानि कि यह 364 है plus what into 3 है तो क्या what into 3 का मतलब उधर less होकर कि 364 क्या 36 ना होगा तो question mark 3 से cancel होके question mark का value 12 ना होका यानि B answer और अब 7th number last question ठीक है देखें 7th number 13 plus 15 into 7 minus square root of 196 is equal to what exam की questions है this is 14 14 13 में लिसकर का मैं दिखें मिनस 1 बजेगा 105 minus 1, 104 is answer इसमे तो कुष्थानी 104 is answer 7th number जो question had 13 plus 15 into 7 minus square root of 196 is equal to what? हम जानते हैं कि यह 14 होता है, यह 105 होता है, यह 13 होता है, तो यह question mark 104 हो का, यानि D, देखने जिए एक बार, कितना बढ़िया यह था, simplification के questions, previous years के questions है, data एक दूसरे के लिए बने होते हैं, बस एक नज़रिया चाहिए, और simplification में तो mathematics दिखेगा, all the rest.